हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSE Paramount में। दोस्तों आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Permit To Work. इसमें हम जानेंगे what is permit to work यानी कि PTW क्या होता है। उसके बाद हम जानेंगे types of permit to work यानी PTW कितने टाइप्स के होते हैं। और सबसे लास्ट में दोस्तों हम जानेंगे कंटेंट ऑफ PTW यानी Permit To Work में क्या-क्या कंटेंट होता है, उसमें क्या-क्या चीज़ें होता है उसके बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि Permit To Work होता क्या है। A permit to work is a document और system used to control high risk work activities that could potentially cause harm to people, the environment और assets. It is a formal written procedure that outlines the work to be carried out, the hazards involved and the precautions to be taken to ensure that the work can be done safely. तो दोस्तों Permit To Work एक डॉक्यूमेंट और सिस्टम होता है जिसका यूज किसी भी हाई रिस्क एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है जो कि वहाँ वर्क कर रहे पीपल्स को, एनवायरनमेंट को और एसेट्स को हार्म पहुँचा सकता है। और Permit To Work एक रिटन प्रोसीजर होता है जिसमें कि ये मेंशन होता है कि हमें कौन से वर्क को कैरी आउट करना है, उसमें क्या-क्या हजार्ड्स इन्वॉल्व है और उससे बचने के लिए हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस लेना है ताकि जो वर्क हो हमारा वो सेफली एग्जीक्यूट हो सके। A permit to work form consists of specific instructions of the nature of the job, the time and the place along with the adequate information of critical safety procedure to follow. तो दोस्तों Permit To Work में जो भी हमको जॉब करना है वो जॉब का नेचर क्या है, वो जॉब कितने बजे से कितने बजे तक यानी उसका जॉब का टाइमिंग क्या है, कौन से प्लेस पे होगा और क्या-क्या सेफ्टी प्रोसीजर्स को फॉलो करना है, वो सारा चीज़ एक परमिट के अंदर कंसिस्ट होता है यानी सारा चीज़ मेंशन होता है। उसके बाद है दोस्तों types of permit to work यानी Permit To Work कितने टाइप्स का होते हैं। There are seven main types of permit यानी जो Permit To Work होता है वो जनरली सेवन टाइप्स के होते हैं, जिसमें सबसे पहला है Hot Work Permit, दूसरा है Cold Work Permit, तीसरा है एक्सकवेशन परमिट, चौथा है Confined Space Permit, पांचवा है हाइट work permit, sixth number है इलेक्ट्रिकल परमिट और सेवेंथ नंबर है केमिकल work permit. जनरली जो टाइप ऑफ परमिट है वो अलग-अलग स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग डिफरेंट हो सकता है या कंपनीज के अपने पॉलिसीज या ओसीपी के अकॉर्डिंग भी ये डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। सबसे पहला टाइप्स ऑफ परमिट है hot work permit. This permit is required when carrying out activities that involve the use of heat, spark और flame. Examples of hot work include welding, cutting and grinding. यानी Hot Work Permit हमें कब ज़रूरत पड़ता है, जब हम ऐसे जॉब को कर रहे हैं जहाँ पे हीट, स्पार्क या फ्लेम जनरेट होना या यूज़ होने के चांसेस हो, तो वहाँ पे हमें Hot Work Permit रिक्वायर्ड होता है। दूसरा है दोस्तों cold work permit. This permit is required when carrying out activities that do not generate any form of heat in the manufacturing process. यानी Cold Work Permit की ज़रूरत हमें वहाँ पड़ती है जिसमें मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में किसी भी टाइप का कोई हीट जनरेट नहीं होता है।
नेक्स्ट जो टाइप ऑफ परमिट है दोस्तों वो है excavation permit. This permit is required when excavating, digging trenches और पिट्स। यानी ये परमिट हमें जब भी हम कोई एक्सकवेशन करते हैं तो उस दौरान हमें ज़रूरत पड़ता है। It ensures that the safety measures are in place to prevent cave-ins to protect worker from other hazards. यानी एक्सकवेशन परमिट का ज़रूरत हमें इसलिए पड़ता है ताकि हम केविन्स को रोक सकें और अदर्स जो हजार्ड होते हैं एक्सकवेशन के दौरान उसको हम, उससे जो हमारे वर्कर्स हैं उनको हम प्रोटेक्ट कर सकें। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है confined space permit. This permit is required when working in confined spaces such as tanks, vessels और pits. Confined space work poses a high risk injury और death due to the limited access and ventilation. यानी कि दोस्तों जब भी हम कोई कन्फाइंड स्पेस में वर्क करते हैं, जैसे कि कोई टैंक हो, वेसल हो या पिट हो, तो उस दौरान हमें कन्फाइंड स्पेस परमिट की ज़रूरत पड़ती है। कन्फाइंड स्पेस वर्क एक बहुत हाई रिस्क की जॉब है जिसमें इंजरीज और डेथ होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि उसमें वर्क करने के लिए बहुत लिमिटेड एक्सेस और एग्रेस होता है, वेंटिलेशन नहीं होता और टॉक्सिक गैसेस वगैरह होने के चांसेस होते हैं। उसके बाद है दोस्तों height work permit. Height work permit, this permit is required when working at height above a certain level such as on scaffolding, ladder or roofs. It ensures that the safety measures are in the place to prevent fall. यानी हाइट वर्क परमिट की ज़रूरत हमें वहाँ पे पड़ती है जब हम एक सर्टेन लेवल से ज़्यादा ऊंचे पे काम करते हैं, जैसे कि इसका फोल्डिंग हो गया, लैडर हो गया, रूफ हो गया। और ये इंश्योर करता है कि जो सेफ्टी मेजर्स है वो इन द प्लेस है ताकि हम फॉल्स को प्रिवेंट कर सके। उसके बाद है दोस्तों electrical isolation permit. This permit is required when working on electrical systems और equipment. It ensures that the safety measures are in the place to prevent electrical shock और फायर। यानी इलेक्ट्रिकल परमिट की ज़रूरत तो ऐसे जगह पड़ती है जहाँ पे हम कोई इलेक्ट्रिकल सिस्टम या इक्विपमेंट में काम कर रहे हो, और ये इंश्योर करता है कि जो भी हमें सेफ्टी मेजर्स लेना है वो सब हमने लिया है या नहीं, ताकि इलेक्ट्रिकल शॉक्स और फायर को प्रिवेंट किया जा सके। नेक्स्ट है दोस्तों chemical permit. This permit is required when working with hazardous chemical और substances. It ensures that the safety measures are in the place to prevent exposure to harmful chemicals. यानी केमिकल परमिट का ज़रूरत हमें वहाँ पे पड़ता है जब हम कोई हजार्डस केमिकल्स या सब्सटेंस को हैंडलिंग करते हैं। उसके बाद है दोस्तों Content of Permit, यानी PTW का कंटेंट क्या-क्या होता है। तो सबसे पहला है दोस्तों Types of Permit, यानी जो परमिट है वो कौन से टाइप का वो मेंशन होता है। सेकंड जो है वो जॉब डिस्क्रिप्शन, यानी जो हमको जॉब को कैरी आउट करना उसका डिस्क्रिप्शन होता है। थर्ड है नेचर ऑफ द वर्क, यानी वर्क का क्या नेचर है वो मेंशन होता है। फोर्थ है हजार्ड्स, यानी उस वर्क में क्या-क्या हजार्ड्स इन्वॉल्व है वो सारा वहाँ पे मेंशन होता है। फिफ्थ नंबर है कंट्रोल मेजर्स एंड पीपीज, यानी उस हजार्ड्स को मिनिमाइज करने के लिए क्या-क्या हमको कंट्रोल मेजर्स या क्या पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स को यूज़ करना है वो सारा चीज़ वहाँ पे मेंशन होता है। सिक्स नंबर ऑथराइज्ड पर्सन, यानी उस जॉब को कैरी आउट कराने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए कौन ऑथराइज्ड पर्सन है या कौन परमिट रिक्वेस्टर है। नेक्स्ट है सेवन्थ नंबर अप्रूवल, यानी परमिट का अप्रूवल। और एट्थ नंबर है क्लोजर, यानी जॉब के ख़त्म होने के बाद परमिट का क्लोजर। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल HSE Paramount को। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.